नमस्कार साथियों, कैसे आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप सब ज़रूर अच्छे ही होंगे। दोस्तों आज का इस वीडियो में आपके लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूँ। साथ में आपको एक एआई फाइल भी फ्री में मिलने वाला है, जिसको आप मॉडिफाई करके Google play console के अंदर पब्लिश करके अच्छा खासा ही अर्निंग कर सकते हो ऐड इम्प्लीमेंटेशन करके। पहले से दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि ये एक एंटरटेनमेंट एप्लीकेशन है और कुछ डेवलपर मेरे को मैसेज भी कर रहे थे कि सर एक लव कैलकुलेटर का एक एप्लीकेशन बनाइए, प्रोजेक्ट बनाइए, जिसमें आपको वहाँ पे बहुत सारे फीचर्स देखने में मिले। और उसमें ज़्यादातर जो कमेंट था कि मतलब जैसे सेम नेम यूज करते हैं तो वहाँ पे कुछ एक एरर आना चाहिए, नहीं तो हंड्रेड परसेंट ऐसे कुछ जो रिजल्ट लव रिजल्ट जो आता है वो हंड्रेड परसेंट शो होना चाहिए। और उसके साथ साथ जो हम यूज़र का नाम लिखेंगे, जैसे बॉयज़ नाम और गर्ल नेम जो होता है, वो दोनों अगर एक बार कोई यूज करेगा तो वो सेव होकर रह जाएगा और बाद में जैसे फिर दोबारा वो पुट करेगा तो वही वाला रिजल्ट शो होना चाहिए। तो फ्रेंड्स मैं उसी तरीके से बिल्कुल इम्प्लीमेंटेशन करके आपके सामने लेकर आया हूँ एक एआई फाइल। और दोस्तों ये वाला जो एआई फाइल को डाउनलोड करने से पहले आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, क्योंकि ना यहाँ पे आपको एक एक काम करना पड़ेगा जो मैं वीडियो का बीच में कहीं पे बता सकता हूँ, ठीक है। आप वीडियो को छोड़ के कहीं मत जाना, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और इस एआई फाइल के अंदर और क्या सेटअप करना पड़ेगा मैं आगे चलकर सब कुछ आपको डिटेल में समझाऊंगा। उससे पहले हमेशा की तरह मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कराए तो सब्सक्राइब करें, पास में बेल आइकन को दबा के ऑल के ऊपर जरूर क्लिक करें। दोस्तों आप अभी देख सकते हो मैं मेरा यहाँ पे एआई फाइल का प्रोजेक्ट ओपन करके रखा हूँ। सबसे पहले यहाँ पे दो स्क्रीन मैंने ऐड करके रखा हूँ। फर्स्ट वाला स्क्रीन के अंदर मैं यहाँ पे एक बटन सिर्फ यूज किया हूँ, क्योंकि ना यहाँ पे अगर आप ज़्यादा फीचर कुछ ऐड करने के लिए चाहते हो तो यहाँ पे आप आराम से कर सकते हो। कोई Lottie एनिमेशन वगैरह लगाने के लिए चाहते हो तो इसमें आप बड़ी आसानी से यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हो। और स्क्रीन टू के अंदर यहाँ पे मैंने सारे कुछ काम कर रखा हूँ। सबसे पहले इसका विजिबिलिटी को एनेबल कर देता हूँ और उसके बाद स्क्रीन का जो स्क्रॉलेबल को मैं टिक लगा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा समझने के लिए आसान होगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कुछ डिजाइनर पार्ट पे और यहाँ पे कुछ ज़्यादा कुछ हम मैं component यूज नहीं किया हूँ। सिर्फ ही सबसे ऊपर एक Lottie है और उसके नीचे दो टेक्स्ट बॉक्स है, सिर्फ इतना यूज किया हूँ। और जो बटन लगा रखा हूँ बटन के अंदर आपका रिजल्ट मतलब उसके नीचे शो करेगा लेवल के अंदर, ठीक है। ये सारे कुछ यहाँ पे सेटअप हुआ है। आपको सिर्फ ही आपको क्या करना होगा मैं ब्लॉक पार्ट में आपको सब कुछ समझाऊंगा। अगर दोस्तों मैं ब्लॉक पार्ट का अगर बात करूंगा तो यहाँ पे बिल्कुल आसान तरीके से मैं यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन किया हूँ ताकि आपको थोड़ा समझने के लिए आसान हो। तो सबसे पहले जैसे कि आपको बताया दोनों टेक्स्ट बॉक्स का अगर सेम हो जाए तो वहाँ पे रिजल्ट एरर आना चाहिए, नहीं तो हंड्रेड परसेंट शो होना चाहिए। बिल्कुल सेम ही प्रोसीजर किया हूँ। जैसे आप देख सकते हो कि मतलब लव कैलकुलेटर बटन के ऊपर कोई क्लिक करेगा तो यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स वन के अंदर जो टेक्स्ट रहेगा, टेक्स्ट बॉक्स टू के अंदर जो भी टेक्स्ट रहेगा, अगर दोनों सेम हो जाता है तो यहाँ पे लेबल टेक्स्ट के अंदर हमारा hundred percent hundred percent show होगा।
मान लीजिए दोनों टेक्स्ट बॉक्स कहीं से एक अगर एम्प्टी है तो वहाँ पे उसके पास एरर भी शो करेगा। अगर बॉयज़ वाला का होगा तो बॉयज़ का एरर शो करेगा, गर्ल वाला होगा तो गर्ल का एरर शो होगा। उसके नीचे यहाँ पे जो हुआ है टाइनी डीबी यूज करके मैंने किया हूँ और टाइनी डीबी का इम्प्लीमेंटेशन सही से हुआ है। और उसके नीचे जो है लेबल टेक्स्ट के अंदर यहाँ पे 30 से 100% में रखा हूँ। अगर आप चाहते हो कि उसको कम ज़्यादा करने के लिए यहीं से आप कर सकते हो। मान लीजिए कोई यूज़र दोनों का नाम पुट करता है तो वहाँ पे मतलब 30 से ज़्यादा 100 से कम होना चाहिए, और मतलब 30 से अगर कम हो जाता है तो वहाँ पे थोड़ा नेगेटिव हो जाता है, ठीक है ना। आ, मतलब जो यूज़र चलाता है एप्लीकेशन उसके मन में थोड़ा नेगेटिव आ जाता है, बहुत कम दिखा रहा है। इसीलिए मैं यहाँ पे जो तीस परसेंट लिखा हूँ इसको मैं थोड़ा सही परसेंट माना, ठीक है। तीस से हंड्रेड परसेंट के बीच में ये शो करेगा, ठीक है दोस्तों। और उसके नीचे दो टेक्स्ट बॉक्स के अंदर जो भी डाटा मिलेगा ये टाइनी डीबी लेकर स्टोर कर देगा, मतलब एप्लीकेशन के अंदर, ठीक है। जैसे कोई बाद में अगर चाहेगा तो वही वाला नाम को पुट करने के लिए तो उसके सामने जो रिजल्ट मतलब आएगा टाइनी डीबी वही वाला वैल्यू शो करेगा जो पहले मिला होगा, ठीक है। और उसके नीचे एक शेयर का बटन लगा रखा हूँ, ठीक है। जैसे कोई शेयर का बटन के क्लिक करेगा तो मैं आपको डिजाइनर पार्ट पर दिखा देता हूँ। ये जो ऊपर जो शेयर लव वाला जो लिखा गया है यही वाला बटन है, ठीक है। जैसे कोई यूजर इसी बटन के ऊपर क्लिक करेगा तो वहाँ पे क्या होना चाहिए, आ, मतलब उससे पहले लेबल टेस्ट के जो है वो एम्प्टी नहीं होना चाहिए। अगर एम्प्टी होगा तो वहाँ पे मतलब आपका जो लिंक वगैरह जो डालेंगे वो चला जाएगा, नहीं तो यहाँ पे टेक ए स्क्रीनशॉट मतलब ये वाला लगा रखा हूँ, एक स्क्रीनशॉट बनकर वो शेयर हो जाएगा। ये मैंने शेयर के लिए लगा रखा हूँ, यहाँ पे आपका लिंक वगैरह चेंज कर सकते हो। और जैसे यहाँ पे गॉट स्क्रीनशॉट, तो उसके बाद क्या होना चाहिए, आपका जो फाइल शेयर होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने सब कुछ कर रखा हूँ, ठीक है दोस्तों। आपको ज़्यादा कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ ये वाला एप्लीकेशन के अंदर एप्लीकेशन का नाम वगैरह सब कुछ चेंज करना होगा, पैकेज नेम वगैरह, की स्टोर, ये सब कुछ चेंज करना होगा। और चाहते हो कि इसके अंदर कोई इमेज वगैरह चेंज करने के लिए वो भी चेंज कर सकते हो, Lottie एनिमेशन वगैरह ये भी सारे चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये Lottie एनिमेशन को कैसे यूज करेंगे, इसके अंदर एक सोर्स देना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। ये सोर्स जो आपको एसेट के अंदर अपलोड पहले करना पड़ेगा। मैं पहले के अपलोड करके रखा हूँ, आपको बता देता हूँ ये वाला जो सोर्स जेसन फाइल है कहाँ से मिलता है, ठीक है। आपको एक वेबसाइट को मतलब पहुँचना पड़ेगा, वेबसाइट का लिंक मैं नीचे अगर होगा तो दे दूँगा, नहीं तो आप यहाँ पे डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हो Lottie फाइल्स, ठीक है। जैसे Lottie फाइल्स के ऊपर सर्च करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे आ जाएंगे, एनिमेशन आ जाएंगे। तो आप देख सकते हो मैं लव एनिमेशन यहाँ पे सर्च करके रखा हूँ, इसीलिए बहुत सारे एनिमेशन नीचे शो कर रहा है। आप आपका मर्जी से यहाँ पे कोई भी मतलब एनिमेशन अगर चाहते हो तो यहीं से आप पिक कर सकते हो, ठीक है दोस्तों।
चलिए अभी कोई भी एक मतलब जेसन फाइल को यहाँ से मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। मान लीजिए यही वाला को मैंने सिलेक्ट कर लिया, इसको थोड़ा लोडिंग होने देते हैं पहले। देखिए ये कुछ इस तरह काम कर रहा है। तो अभी डाउनलोड के ऊपर क्लिक करूँगा। डाउनलोड के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे Lottie जेसन के ऊपर हमको क्लिक करना होगा। जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड करने के लिए बोलेगा। तो उससे पहले एक बात आपको ध्यान में रखना होगा, इसके अंदर आपको लॉगिन करना पड़ेगा। अगर लॉगिन नहीं किया है तो साइन अप वगैरह नहीं किया है तो साइन अप लॉगिन कर लीजिए, ठीक है। हमारा Lottie Download हो गया है, अभी जाकर मैं अभी एसेट के अंदर अपलोड कर लेता हूँ। यही था वो वाला फाइल, अभी सिलेक्ट करके ओपन कर लिया। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है दोस्तों यहाँ पे अपलोड होने के लिए। देखिए ये फाइल आ गया। अभी क्या करना होगा, ये जो Lottie के अंदर जो सोर्स लिखा गया है इसी के अंदर हमको जो अपलोड किए थे उसको पुट करना होगा, ठीक है। अभी सिलेक्ट कर देते हैं, ये हो गया हमारा सिलेक्ट। फ्रेंड्स बिल्कुल ये सारे सेटअप आसान है। अगर आप चाहते हो कि मतलब इसके ऊपर ज़्यादा कोई जानकारी के लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपको ज़रूर सपोर्ट करूँगा। और दोस्तों यहाँ पे क्लॉक भी आपको लगा कर दिखा देता हूँ, क्लॉक भी कैसे काम करेगा यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मेरा जो टाइमर जो इंटरवल रहेगा ये एक सेकेंड का रहेगा, एक हज़ार बराबर होता है एक सेकेंड, ठीक है। तो अभी चलेंगे ब्लॉक ब्लॉक पार्ट पर। ब्लॉक पार्ट पर यहाँ पे हमको काम करना होगा। तो जैसे कोई Love calculator बटन के ऊपर क्लिक करेगा तो वहाँ पे क्या होना चाहिए, सबसे पहले हमारा टाइम टाइमर एनेबल होना चाहिए। तो क्लॉक के अंदर मैं जाऊँगा, क्लॉक के अंदर जाने के बाद सबसे नीचे मेरे को मिल जाएगा ये वाला जो component टाइमर एनेबल टू, मेरे को यहाँ पे ट्रू वाला लॉजिक लगाना होगा, ठीक है। लॉजिक से आपको ट्रू मिल जाएगा, नहीं तो अगर टाइप करेंगे तो ये भी आपको मिल जाएगा। तो इसी को लगा देंगे, हो गया ये। तो उसके बाद हम क्या करेंगे, और एक आपको टाइमर डू ये वाला कंपोनेंट को लेकर लगाना होगा, ठीक है। टाइमर डू नहीं, ये टाइमर वाला जो कंपोनेंट है इसी को लगाना होगा। इसके अंदर हमको टाइमर को फॉल्स करना होगा। तो अभी इसी को डुप्लीकेट करके नीचे लगा देता हूँ और यहाँ पे फॉल्स कर देता हूँ। तो उसके नीचे जैसे टाइमर ख़त्म हो जाएगा तो मतलब प्रोसेसिंग बार वगैरह ख़त्म हो जाएगा, तो उसके बाद हमारा रिजल्ट शो होना चाहिए। प्रोसेसिंग बार कैसे मतलब चलेगा दोस्तों, उसके लिए हम मेरे नोटिफायर से हमको यूज करना पड़ेगा। तो मैं आपको वो भी इम्प्लीमेंटेशन करके बता देता हूँ। नोटिफायर से क्लिक करेंगे और इसके नीचे सबसे देखेंगे यहाँ के, यहाँ पे एक मतलब कंपोनेंट है स्पिनिंग प्रोग्रेस वाला, ठीक है। यही वाला कंपोनेंट है, इसी को लाकर इसके अंदर लगा देते हैं। ये लगाने के बाद मैसेज टाइटल और जो कैंसलेबल और ये आइकॉन वगैरह ये सब कुछ आपको सेटअप करना होगा। चलिए मैं अभी जल्दी जल्दी से कर देता हूँ, ठीक है। वीडियो का लेंथ काफ़ी लंबा हो रहा है। मैसेज के अंदर लिख दिया we are calculating your love, ठीक है। ये सारे सेटअप हो गया यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद जैसे टाइमर ख़त्म हो जाएगा तो वहाँ पे क्या होना चाहिए, हमारा जो प्रोसेसिंग बार वो ख़त्म होना चाहिए, नहीं तो कैसे यूजर को फिर मतलब शो करेगा, ठीक है। यहाँ पे डिसमिस स्पिनिंग प्रोग्रेस इसको लेकर टाइमर जैसे ख़त्म होगा तो इसके नीचे लगा देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे सारे कुछ काम सेटअप हो गया है दोस्तों।
और इसका थीम वगैरह कुछ चेंज कर देते हैं ताकि थोड़ा और अट्रैक्टिव लगे एप्लीकेशन, थोड़ा प्रोफेशनल जैसा बनना चाहिए, ठीक है दोस्तों। ये सारे कुछ मैंने सेटअप करके आपको दे दिया हूँ। और बाकी अगर कुछ चेंजेस करने के लिए चाहते हो तो आप ज़रूर कर सकते हो इसके अंदर, ठीक है। और मॉडिफाई करने के लिए चाहते हो तो कर सकते हो, बिल्कुल कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और कोई भी डाउट हो रहा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपको सपोर्ट करूँगा दोस्तों। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए ताकि आपको बहुत सारे नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, नया नया ए आई फाइल आपको मिलता रहेगा, ठीक है। आप हमारे चैनल को सपोर्ट करिए और हम भी आपको सपोर्ट करते रहेंगे, ठीक है दोस्तों। बहुत सारे हेल्पफुल वीडियो हमारे चैनल आपको मिलता रहेगा। और स्क्रीन वन में आपको एक काम करना पड़ेगा, जो मैंने वीडियो स्टार्टिंग में बताया था कि क्या करना होगा। तो यहाँ पे आपको एक ब्लॉक पार्ट में काम करना होगा कि जब बटन वन क्लिक हो तो आपका नेक्स्ट स्क्रीन ओपन होना चाहिए। ये वाला मैंने नहीं लगा रखा हूँ क्योंकि ना बहुत सारे लोग होते हैं कि वीडियो को देखते नहीं है, बस ए फाइल डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है, वीडियो को स्किप कर देते हैं, नहीं तो वीडियो कट कर देते हैं। ऐसे मतलब उनको तो फ़ायदा हो जाता है, लेकिन मैं वीडियो इतना सात आठ मिनट का वीडियो बनाता हूँ, बहुत मेहनत करता हूँ, तो मेरे को फल नहीं मिलता है, ठीक है दोस्तों। इसीलिए मैंने ये प्रोसीजर को अपनाया। तो इसको मैंने फिर से हटा दिया। दोस्तों आपको दोबारा आपको ये सेटअप करना होगा, ठीक है। ए आई फाइल डाउनलोड करके आपको ये सेटअप करना होगा। ए आई फाइल आपको दोस्तों कैसे, आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन में एक आपको लिंक मिल जाएगा, जैसे आप लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करेंगे, वहाँ पे जो भी आपको पढ़ना चाहिए तो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। मैंने यहाँ पे कुछ एक्सप्लेन कर रखा हूँ। और सबसे नीचे यहाँ पे आपको एक डाउनलोड का बटन मिलेगा, ठीक है दोस्तों। इसी डाउनलोड बटन के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो ए आई फाइल ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा आपका फाइल के अंदर। ए आई फाइल डाउनलोड करने के बाद आप इसको इंपोर्ट कर लीजिए Kodular में, और जो भी चेंजेस करना है इसके अंदर चेंजेस आप ज़रूर कर सकते हो। और फाइनली आप एप्लीकेशन को एक्सपोर्ट करने के बाद आप Google play console के अंदर इसको अपलोड करिए, ठीक है, और ऐड वगैरह इम्प्लीमेंटेशन करिए, अच्छा खासा अर्निंग आप यहाँ से कर सकते हो। तो फ्रेंड्स जाओ अभी ए आई फाइल को डाउनलोड करो और आपका काम पे लग जाओ। और हमेशा की तरह वीडियो को लाइक और शेयर करो। और एक बात का आप ज़रूर ध्यान में रखें, अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, अगर आप सब्सक्राइब कर रखे तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। So friends फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ। So finally thanks for watching.